नमस्कार, Self Made Tutorial में एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम हाजिर हो चुके हैं CURRENT AFFAIRS के मेगा सीरीज पार्ट टू लेकर। ये बीपीएससी प्रिपरेशन के लिए विशेष रूप से जो बच्चे, जो स्टूडेंट्स बीपीएससी सड़सठवीं बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए CURRENT AFFAIRS का एक महासागर, महाडोज कहिए या जीके का महाकुंभ कहिए, वो लेकर मैं हाजिर हो चुकी हूँ। पहला सीरीज मैंने अपलोड कर दिया है, ये है सेकंड सीरीज। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बिना वक्त गंवाए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो पहला जो है टॉपिक वो है पाँच जनवरी 2021 को किस देश की संसद ने मलाला यूसुफ यूसुफई स्कॉलरशिप एक्ट पास किया? तो अमेरिका ने पास किया था। ध्यान रखिएगा, मलाला यूसुफ कौन है? जिसे अफगानिस्तान की रहने वाली है, जिन्होंने समाज सुधार के लिए, महिलाओं के शिक्षा के शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए काम किया, जिसे शांति का नोबेल पुरस्कार भी मिला था और जिसे तालिबानियों ने गोली मार दी थी। ओके, और इस साल तो उनकी शादी भी हुई है, जो काफ़ी दिन चर्चा में रहा, उसकी भी आगे मैं चर्चा करूंगी। तो अभी जो आप देख रहे हैं CURRENT AFFAIRS के मेगा सीरीज पार्ट टू, इसमें जनवरी का सेशन, जनवरी के CURRENT AFFAIRS चल रहा है। यानी कि मैं इस पूरे सीरीज में, मैं पूरा सीरीज लेकर आऊँगी, बस आप पेशेंस के साथ बने रहे चैनल पे, क्योंकि इस पूरे सीरीज में मैं जनवरी टू दिसंबर जो CURRENT AFFAIRS मुख्य रूप से रहे हैं उसको लेकर मैं आऊँगी। और ये डोज जो रहेगा डेली आपका ये वीडियो आएगा, तो इसीलिए आप इसे फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बहुत ही ध्यान से, इंटरेस्ट से सुनिए। एक बार यदि आप सुन लेंगे, कहीं भी कोई काम कर रहे हो, कहीं भी घूम रहे हो, अपना कोई वर्क कर रहे हो, तब भी आप एक बार सुन लें तो आपके जुबान पर हो जाएगा। जनवरी से, तो जनवरी का ये अभी चल रहा है महाकुंभ, इसीलिए आप इससे महाकुंभ में डुबकी लगाना न भूलें यदि आप सड़सठवीं बीपीएससी एग्जाम को पास करना चाहते हैं। चलिए, छः जनवरी छः जनवरी 2021 को किस राज्य ने बर्ड फ्लू को राज्य आपदा घोषित किया? केरल ने। 6 जनवरी 2021 को आईओसी ने अपने ईंधन स्टेशनों के पास स्थानीय समुदायों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कौन सी पहल शुरू की? प्रयास। आईओसी ने ईंधन स्टेशनों के पास स्थानीय समुदायों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कौन सी पहल शुरू की? प्रयास पहल शुरू की। 6 जनवरी 2021 को किस देश में फ्लाई बिग नामक नया एयरलाइन शुरू हुई है? फ्लाई बिंग, फ्लाई बिग नामक नया एयरलाइंस कहाँ शुरू हुई है? भारत में। कब शुरू हुई? 6 जनवरी 2021 को। ये 6 जनवरी की हम बात कर रहे हैं, यानी जनवरी, अब जनवरी कुछ दिन में 22 आने वाली है, तो इसीलिए अब हम हम लोग लगभग पंद्रह से बीस दिन में, पंद्रह बीस दिन ज़्यादा ही हो गया, दस दिन के अंदर हम लोग पूरे जनवरी टू दिसंबर CURRENT AFFAIRS जो है जीके का महासागर जो है पार कर जाएंगे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक आता है, छः जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? गुलमर्ग में, गुलमर्ग में आयोजित, गुलमर्ग का है कश्मीर में, खेलो इंडिया विंटर गेम। सात जनवरी 2021 को किस राज्य में एम पेंशन ऐप लॉन्च की है? एम पेंशन मणिपुर में, याद रखिएगा मणिपुर में लॉन्च किया एम पेंशन, और एम से मणि, सॉरी एम से मणिपुर। सात जनवरी 2021 को भारतीय सेना द्वारा बनाए गए ह्यूमन राइट्स सेल के प्रमुख कौन बने हैं? ह्यूमन राइट्स सेल के प्रमुख कौन बने हैं? गौतम चौहान। सात जनवरी 2021 को एशिया प्रशांत में गूगल क्लाउड का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? गूगल क्लाउड आप देखते होंगे, आपके एंड्रॉयड सेट में रहता है, एक ऐप है, तो उसके प्रमुख कौन बनाए गए हैं? करण बाजवा। चलिए नौ जनवरी 2021 को अमेरिका में नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन ने अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया है? मैरिक गॉरलैंड को। 9 जनवरी 2021 को पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली महिला मैच अधिकारी कौन बनी? पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली महिला मैच अधिकारी क्लेयर पोलोसाक। 9 जनवरी 2021 को विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित सोलहवां प्रवासी सम्मेलन का विषय क्या था? आत्मनिर्भर भारत में योगदान। सोलहवां प्रवासी सम्मेलन का विषय क्या था? आत्मनिर्भर भारत में योगदान। 10 जनवरी 2021 को the Chronicle of philanthropy द्वारा जारी सबसे बड़े दान की वार्षिक सूची में कौन शीर्ष पर रहा? Jeff Bezos. Jeff Bezos यानी दुनिया के नंबर वन अमीर व्यक्ति। अब ये जाहिर सी बात है, जेफ बेजोस दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं, तो दान की वार्षिक सूची में शीर्ष पर यानी फर्स्ट पिक पर तो रहेंगे जेफ बेजोस ही। 10 जनवरी 2021 को विदेश मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार कितने देशों में 1.34 करोड़ एनआरआई हैं? अच्छा, 10 जनवरी 2021 को विदेश मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट, यानी विदेश मंत्रालय ने एक रिपोर्ट जारी किया, यानी कि सबसे ज़्यादा वो देश कितने हैं ज़्यादा जहाँ एक करोड़ चौंतीस लाख एनआरआई रहते हैं, वैसे देशों की संख्या कितनी है? 210। 210 देशों में एक पॉइंट चौंतीस करोड़ एनआरआई हैं। दस जनवरी 2021 को केंद्र सरकार ने लद्दाख में किस नदी पर आठ जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी है? दस जनवरी 2021 को केंद्र सरकार ने लद्दाख लद्दाख, लेह लद्दाख, यानी जो टू स्टेट्स बने हैं, टू स्टेट बने हैं तो उन्हें तो लेह लद्दाख में किस नदी पर आठ जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है? सिंधु नदी पर। एक जनवरी ग्यारह जनवरी 2021 को बिंदु सागर सफाई परियोजना का शुभारंभ कहाँ हुआ? एक जनवरी ग्यारह जनवरी 2021 को बिंदु सागर सफाई परियोजना का शुभारंभ कहाँ हुआ? उड़ीसा में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारह जनवरी 2021 को जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा परीक्षा के उम्मीदवारों की आयु सीमा सैंतीस से घटाकर कितने वर्ष कर दी गई है? बत्तीस वर्ष। यानी कि जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा, जैसे कि बिहार का बीपीएससी होता है जो आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसी तरह जम्मू कश्मीर का होता है, तो उसमें उम्मीदवारों की आयु सीमा थी कितनी? सैंतीस, जो घटाकर कर दी गई है बत्तीस। ग्यारह जनवरी 2021 को किसने अपने संविधान को जाना जाना सॉरी को किसने अपने संविधान को जानो नामक पहल शुरू की? अच्छा, केंद्र सरकार ने। केंद्र सरकार ने एक पहल शुरू की जिसका नाम था अपने संविधान को जानो। ग्यारह जनवरी 2021 को किस राज्य में भारत का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया? उड़ीसा में फायर पार्क। इतना ध्यान रखिए, पर्टिकुलर डेट वाइज भले ना याद हो, लेकिन जनवरी में ये सारी घटनाएं घटी थी, ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। ग्यारह जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार भारत का पहला इंडोर स्की पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? कुफरी में। 12 जनवरी 2021 को इक्यानवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश किसे चुना गया है? बांग्लादेश को। इक्यानवे फिफ्टी फर्स्ट भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश फोकस देश किस, किसे चुना गया? बांग्लादेश को। 12 जनवरी 2021 को भारत ने अपने लिथियम भंडार की खोज 12 जनवरी 2021 को भारत ने अपने लिथियम भंडार की खोज किस राज्य में की? कर्नाटक में की है। ओके, चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं।
बारह जनवरी 2021 को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए गठित अधिकार प्राप्त पैनल का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? आर एस शर्मा को। बारह जनवरी 2021 को के वी आई सी द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट को किसने लॉन्च किया? नितिन गडकरी। के वी I S द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट को नितिन गडकरी ने लॉन्च किया। बारह जनवरी 2021 को फुटबॉल के इतिहास में अब तक संयुक्त सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी कौन बने? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। याद रखिएगा, क्रिस्टियानो रोनाल्डो संयुक्त सर्वा, सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी बने हैं जनवरी 2021 में। तेरह जनवरी 2021 को हुरून ग्लोबल 500 रिपोर्ट में कितने भारतीय कंपनियों को शामिल किया गया? हुरून ग्लोबल 500 रिपोर्ट में भारतीय कंपनियां शामिल की गई कितनी? ग्यारह। तेरह जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने चंद्रभागा तालसारी समुद्र तट को विकसित करने का निर्णय लिया है? चंद्रभागा और तालसारी समुद्र तट कहाँ है? उड़ीसा में। तो उड़ीसा सरकार ने ये निर्णय लिया है। तेरह जनवरी 2021 को भारत वियतनाम रक्षा सुरक्षा वार्ता के तेरहवें संस्करण की अध्यक्षता किसने की? डॉक्टर अजय कुमार ने। तेरह जनवरी 2021 को भारत वियतनाम रक्षा सुरक्षा वार्ता के तेरहवें संस्करण, ओके, डॉक्टर अजय कुमार ने। चौदह जनवरी 2021 को आरबीआई ने किस राज्य के वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द किया? बसंत दादा नगरी सहकारी बैंक का लाइसेंस महाराष्ट्र ने। चौदह जनवरी 2021 को किस एम्स ने लगातार तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता? ओके, कायाकल्प पुरस्कार जीता एम्स भुवनेश्वर ने, यानी उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर, यानी भुवनेश्वर ने जीता। चौदह जनवरी 2021 को किस राज्य ने परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा शुरू की है? परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा अरुणाचल प्रदेश ने। चौदह जनवरी 2021 को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधार, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधार को लागू करने वाला देश का आठवां राज्य कौन बना? केरल। सुधार लागू करने वाला देश का आठवां राज्य केरल। चौदह जनवरी 2021 को दुनिया की सबसे पुरानी गुफा चित्रकला की खोज कहाँ की गई? दुनिया की सबसे पुरानी गुफा चित्रकला की खोज इंडोनेशिया में। और हम भारत में भीमबेटका यानी मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफा चित्रकारी मिलती है जो सबसे प्राचीन माना जाता है।
और ये दुनिया की सबसे प्राचीन है शायद। चलिए आगे देखते हैं। चौदह जनवरी 2021 को किस राज्य ने सरकारी स्कूल के अंग्रेजी शिक्षकों के लिए T E S O L course certificate programme शुरू किया है? अच्छा, किस राज्य ने सरकारी स्कूलों के अंग्रेजी शिक्षकों के लिए T E S O S O L course certificate programme शुरू किया? दिल्ली। पाँच जनवरी 2021 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हवाई टैक्सी सेवा का उद्घाटन किया? हरियाणा। हवाई टैक्सी सेवा का उद्घाटन किसने किया? हरियाणा ने किया है। कब? पंद्रह जनवरी 2021 को। पंद्रह जनवरी 2021 को यूएसए ने किस देश को आतंकवाद के राज्य प्रायोजक के रूप में फिर से नामित किया है? राज्य प्रायोजक क्यूबा को। सोलह जनवरी 2021 को डीआरडीओ द्वारा विकसित देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल का नाम क्या है? डीआरडीओ द्वारा विकसित देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल अस्मी, अस्मी यानी ए एस एम आई, अस्मी नाम दिया गया है। सोलह जनवरी 2021 को Skoch challenge award S K O T C H Skoch challenge award किसे प्रदान किया गया है? अर्जुन मुंडा को। Skoch challenge award Arjun Munda, ये झारखंड के, शायद अर्जुन मुंडा मुख्यमंत्री हैं। ये कंफ्यूजन है, झारखंड के मुख्यमंत्री है या कौन है, लेकिन झारखंड के हैं ये। सोलह जनवरी 2021 को किसे सिल्वर साल्वर से सम्मानित किया गया? पृथ्वी पाल सिंह, सिल्वर साल्वर। सत्रह जनवरी 2021 को किस राज्य ने पक्षियों को बचाने के लिए करुणा अभियान चलाया? पक्षियों को बचाने के लिए गुजरात ने करुणा अभियान। चलिए, सत्रह जनवरी 2021 को स्क्रैन का पारंपरिक त्यौहार कहाँ मनाया गया? स्क्रैन का पारंपरिक त्यौहार ढाका में मनाया गया। सत्रह जनवरी 2021 को पेप्सिको ने कब तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया? पेप्सिको 2040 तक। ओ my God, इतने लंबे लक्ष्य भी निर्धारित किए जाते हैं। सत्रह जनवरी 2021 को पेप्सिको ने कब तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया? 2040 तक। सत्रह जनवरी 2021 को किस देश ने यूएनएचआरसी की अध्यक्षता प्राप्त की है? यूएनएचआरसी सी, फिजी ने। फिजी ने यूएनएचआरसी की अध्यक्षता प्राप्त की है। 18 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री मोदी ने स्टैचू ऑफ यूनिटी को देश के विभिन्न भागों में से जोड़ने के लिए कितने ट्रेनों की शुरुआत की है? आठ। यानी कि 18 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री मोदी ने statue of unity statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की वो स्टैचू की जिक्र की गई है। इसे विभिन्न भागों से जोड़ने के लिए कितने ट्रेनों की शुरुआत की? आठ ट्रेनों की शुरुआत की। ओके, तो अभी आप देख रहे हैं current affairs mega series part two, January to December current affairs, और अभी चल रहा है जनवरी का महाकुंभ, G.K. का महाकुंभ, जनवरी के G.K. का महाकुंभ। तो इसीलिए आप इसमें डुबकी लगाना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप चैनल पे नवे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करें। अगर आप कोई सुझाव देना चाह रहे हो या कोई प्रश्न हो तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं। हम फिर मिलते हैं एक नए पार्ट के साथ, एक नए लेक्चर वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप चैनल पे बने रहें और हिस्ट्री और G.K. का लुत्फ़ उठाते रहें। धन्यवाद।